जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करूँगा Nissan Magnite के बारे में, क्योंकि उसकी प्रोडक्शन जो है वो आज से स्टार्ट हो चुकी है in the Chennai plant. So थोड़ी इमेजेस हैं मेरे पास इन डिफरेंट कलर जो मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ, और साथ ही साथ अगर आपको इसकी बूट स्पेस नहीं पता है वो भी आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, और भी थोड़ी बहुत फीचर्स हम डिस्कस करेंगे और पॉसिबल लॉन्च डेट भी आज इसी वीडियो में मैं बताऊंगा। So make sure to hit the subscribe button, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि आप मेरी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस पे सबसे पहले नोटिफिकेशन पा सकें। सो गाइस, पहले आप अपनी स्क्रीन के सामने सिल्वर कलर की Nissan Magnite देख पा रहे होंगे जो बहुत ही अच्छी लगती है with the striking look in front. Sharp से आपको एलईडी हेडलैम्प्स देखने को मिलते हैं with L shaped day time running lights, और उसके साइड में मुझे थोड़ा क्रोम फिनिश लग रहा है या फिर ये सिल्वर कलर का ही थोड़ा है। बाकी ग्रिल आपको बहुत मैसिव सी दिखती है, एज एक टाइप से निसान का जो चीप ब्रांड है वो डैटसन है, तो उससे मिलती जुलती आपको मतलब कि ग्रिल इसमें देखने को मिल जाती है, जैसे कि डैटसन रेडिगो में भी देखने को मिलती थी। बाकी अब आप रेड कलर में भी डुअल टोन कलर जो आता है रेड विद ब्लैक रूफ वो भी देख पा रहे होंगे, तो उसमें भी बहुत अमेजिंग दिखती है कार। एंड तीसरा नया कलर जो है वो है bronze with black roof. So आप ब्रॉन्ज कलर भी इसका देख पा रहे होंगे, इसमें भी बहुत अमेजिंग लग रही है कार, बट मोस्ट स्ट्राइकिंग मुझे रेड में लगी है कार। सिल्वर थोड़ा ठीक रहता है, but my preference would be the red with black roof, वो मुझे थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात करें, इसमें हमें dual airbags, vehicle dynamics control, hill start assist, traction control, anti roll bar with ABS and EBD, और ऑफ कोर्स जैसे कि मैंने बताया डुअल एयरबैग्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे। 360 डिग्री कैमरा जिसको अराउंड व्यू मॉनिटर बोलते हैं निसान, वो मिलने वाला है। And seven inch TFT screen जो आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में मिलेगी, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, और इसमें आपको 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा supporting wireless Apple CarPlay and Android Auto with built in voice recognition और निसान कनेक्ट, मतलब कि निसान की तरफ से ये एक टाइप से ह्यूंडई वाला ब्लू लिंक वाला ही सिस्टम है जिसमें आपको 50 प्लस फीचर्स मिलेंगे such as geo fencing, road assistance and smart watch connectivity etcetera etcetera. इसकी जो बूट स्पेस है that is 336 litre. Competition से थोड़ी कम रहती है, बट मेरे ख्याल से इसका जो लेग रूम है फॉर the rear passengers वो ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर बूट स्पेस थोड़ी लेस रखी है एज पर इट्स कंपटीशन। बाकी गाइस इसके कलर ऑप्शंस के बारे में बात करें तो आप अपनी स्क्रीन के सामने इसका red and black colour option देख पा रहे होंगे जो मैंने आपको पहले भी दिखाया। फिर आपको सिंगल टोन में रेड मिल जाता है, उसके बाद pearl white and onyx black, मतलब कि आपको ब्लैक रूफ मिलेगी एंड वाइट बॉडी मिलेगी कार में। एंड फिर आता है सैंडस्टोन ब्राउन जो मैं आपको ब्रॉन्ज टाइप सा कलर दिखा रहा था। फिर आता है vivid blue and storm white, ये भी अच्छा लग रहा है देखने में। फिर आता है ब्लेड सिल्वर सिंगल टोन में। फिर आता है ऑनिक्स ब्लैक जो मतलब कि ब्लैक कलर ही है, and then comes the storm white single tone में।
सो इसमें हमें पाँच मोनोटोन कलर देखने को मिलते हैं एंड तीन डुअल टोन कलर देखने को मिलते हैं, मतलब कि टोटल आठ कलर ऑप्शंस इसमें ऑफर करे जाते हैं बाय निसान। बाकी इंटीरियर के बारे में बात करें, इंटीरियर आप अपनी स्क्रीन के सामने एक टाइप से देख ही पा रहे होंगे, ये कुछ ऐसा इंटीरियर है व्हीकल का। मैं थोड़ा जूम करके भी दिखा देता हूँ, ये देखिए ये है इसका इंटीरियर। बाकी एक 360 डिग्री व्यू सा भी दे देता हूँ आपको, कुछ ऐसी दिखती है ये अंदर से। सीट्स दिखाऊँ तो ये देखिए ये सीट्स ऐसी है, साइड में आपको थोड़ी बकेटिंग टाइप सी भी मिल जाती है। एंड ओवरऑल इंटीरियर की क्वालिटी ठीक ठीक सी है, मैं इतनी भी उन्हें बोलूँगा बहुत ही अच्छी है, बट ओके अगर इसका प्राइस मतलब कि जिस हिसाब से इसके प्राइस एक्सपेक्टेशन है उस हिसाब से उसका मुझे जो इंटीरियर है वो ठीक लग रहा है। बीच में आप हैंड रेस्ट भी देख पा रहे होंगे एंड रेयर में आपको एडजस्टेबल हेड रेस्ट देखने को मिल जाते हैं ऑफकोर्स। एंड लॉन्च डेट के बारे में बात करें, लॉन्च हो सकता है इसका नेक्स्ट मंथ। जी हाँ, आप नई रिपोर्ट सजेस्ट कर रही है कि इसका जो लॉन्च है वो हो सकता है नेक्स्ट मंथ। गाड़ी तो रिवील होगी तो लॉन्च भी हो जाएगा और प्राइस रिवील भी उसी दिन ही होगा। एंड नाउ मतलब कि यही वेट है कि ऑफिशियली निसान कब अनाउंस करता है कि हम इस डेट को लॉन्च करें। वैसे तो एक्सपेक्टेड नेक्स्ट मंथ है, बट ये नहीं पता कि कौन सी डेट को ये कार लॉन्च होने वाली है। So guys for more info on this vehicle make sure to hit the subscribe button, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना, क्योंकि जैसे कोई नया अपडेट आएगा मैं इस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। So till my next video, I will see you soon, bye bye.
I don't think that bullets will bring back desire.